Hello friends, welcome to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। ये मेरे हाथ में है abdominal belt, यानी कि जो belt हम डिलीवरी के बाद मदर्स यूज़ करती हैं उनको करनी चाहिए, तो वो belt जो है इसके बारे में आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि मैं इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूं abdominal belt पे, जिस पे आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है, आप लोगों को बहुत पसंद आई है वो वीडियो, और जिस पे 1 मिलियन व्यूज़ जो हैं वो होने ही वाले हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूँगी और यहाँ पर भी उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ जाकर वो वीडियो देखिए ताकि आप लोग उसको भी देखें और उसके बारे में अच्छे से समझ पाएँ। तो जब मैंने वो वीडियो बनाई थी तो उसके बाद जो है काफ़ी लोगों के एक जैसे ही क्वेश्चंस आ रहे थे, मुझसे कमेंट बॉक्स में सारे क्वेश्चंस पूछ रहे थे कि abdominal belt जो है हमें कब कब लगानी चाहिए, क्या हम खाते वक्त लगा सकते हैं, सोते वक्त लगा सकते हैं, और हमें कितने टाइम तक लगानी चाहिए, कहाँ से हम abdominal belt ख़रीद सकते हैं। तो ये बहुत सारे क्वेश्चंस जो है लोगों के आ रहे हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं एक इसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊं जिसमें मैं सारे जो क्वेश्चंस हैं abdominal belt से जुड़े हुए उन सारे के क्वेश्चंस के जवाब दे पाऊँ और आप लोगों की हेल्प कर पाऊँ। तो ये जो वीडियो है वो इसी टॉपिक पर है, abdominal belt से जुड़ी हुई वो सारी चीज़ें जिसके बारे में आपको जो है क्वेरी है, आप लोग जानना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला सवाल जो सबसे ज़्यादा लोगों ने पूछा वो ये था कि क्या इस belt को यूज़ करने से जो पेट लटक जाता है क्या वो वापस अंदर आ जाएगा, मतलब शेप में आ जाएगा पेट वापस, जहाँ क्या हम पहले जैसे हो जाएंगे, जो पेट एकदम थुलथुल जैसा हो जाता है, बिल्कुल लटक जाता है, तो क्या वो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, क्या हमारा वेट कम हो जाएगा? तो ये एक सबसे पहला और सबसे ज़्यादा जो लोगों ने क्वेश्चन पूछा था वो ये था। तो इसका जवाब है हाँ, जो abdominal belt है वो क्या करती है, देखिए जब डिलीवरी हो गई आपकी तो उसके कुछ टाइम बाद जो यूट्रस है वो वापस से अपने नॉर्मल शेप में आना शुरू कर देता है। तो इस टाइम पे जब आप abdominal belt यूज़ कर रहे होंगे तो वो जो है यूट्रस को एक तरह का सपोर्ट देता है, उन मसल्स को सपोर्ट देता है, मसल को टाइटन करता है, तो जिससे जो पेट लटकने वाली जो प्रॉब्लम है वो नहीं होगी और आपका जो पेट है वो वापस से अपने ओरिजिनल शेप में आने लग जाएगा। उसको वो belt जो है वो हेल्प करती है इस चीज़ में। तो इसीलिए abdominal belt बांधने से जो पेट लटकने वाली प्रॉब्लम कुछ लेडीज़ को हो जाती है तो वो नहीं होगी। तो दूसरा जो सवाल मदर्स ने मुझसे पूछा वो ये था कि क्या हम abdominal belt जो है ब्रेस्ट फीडिंग करते वक्त, खाना खाते वक्त और सोते वक्त जो है पहन सकते हैं कि नहीं। तो देखिए इन तीनों चीज़ों के बारे में एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ कि ब्रेस्ट फीडिंग करते वक्त, यानी कि जब बच्चे को हम दूध पिला रहे होते हैं तो इस टाइम पे मदर्स belt लगा सकती हैं कि नहीं। तो देखिए आप लगा सकते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग के वक्त जो है belt आराम से लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि आपको जो है एक सपोर्ट मिलेगा, आपकी बैक को जो है सपोर्ट मिलेगा। इस टाइम पर ब्रेस्ट फीडिंग जब कराते हैं डिलीवरी के बाद तो काफ़ी दिक्कत होती है, बैक पेन के इशूज़ होते हैं, तो इस टाइम आपका सपोर्ट मिलना बहुत ज़रूरी है और आपका जो पोस्चर है वो सही रहना बहुत ज़रूरी है, वरना आगे जाके आपको बैक पेन की दिक्कत हो सकती है।
तो ब्रेस्ट फीडिंग कराते वक्त अगर आप belt बांध कर रखेंगे तो ये आपके लिए अच्छा ही है और आपकी बैक को सपोर्ट देगा। दूसरी चीज़ है कि क्या खाना खाते वक्त हम belt लगा सकते हैं? तो इसका जवाब जो है ये है कि खाना खाते वक्त आप belt मत लगाइए। खाना खाने के बाद भी आधे से लेके 1 घंटे बाद आप वापस belt लगा सकते हैं, पर खाना खाते वक्त आप belt का यूज़ जो है मत कीजिए। आधे 1 घंटे बाद वापस से आप belt लगा सकते हैं। तीसरी चीज़ कि क्या हम सोते वक्त जो abdominal belt है वो यूज़ कर सकते हैं क्या? तो देखिए ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप सोते वक्त belt लगा सकते हो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बट अगर मैं यही आपको एडवाइस करूँगी, अगर आपको सोते वक्त कोई भी अनकंफर्टेबल आप फील कर रहे हैं कि हाँ belt की वजह से मैं सो नहीं पा रही हूँ या मुझे कुछ अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, तो आप उस टाइम पर belt यूज़ मत कीजिए। आप सुबह उठकर वापस जब आपको नॉर्मल फील हो रहा है, आप उठ गए हैं, आप वापस से belt लगा सकते हैं। तो सोने का जो belt वाला टाइम है वो आप जो है अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आपको कंफर्टेबल लगता है तो आप पहनिए और आपको कंफर्टेबल नहीं लगता है तो आप मत पहनिए। इसके अलावा कुछ लोगों ने भी पूछा है कि जब हम जो है टॉयलेट जा रहे हैं तो क्या हम उस टाइम पे belt लगा सकते हैं। तो देखिए जब हम वॉशरूम आप जा रहे हैं, आप टॉयलेट के लिए जा रहे हैं, तो उस टाइम पर भी आपको जो है प्रेशर पड़ेगा। अगर आप belt वगैरह यूज़ कर रहे हैं उस टाइम पे, तो बेटर यही होगा कि उस टाइम के लिए थोड़ी देर के लिए आप belt जो है रिमूव कर दीजिए, belt हटा दीजिए। आप अपने टॉयलेट से जब वापस आएँ, वापस से आप जो है belt फिर लगा लीजिए। तो ये जो बात है कि अगर आपको टॉयलेट के लिए जाना है, टॉयलेट यूज़ करने जाना है, तो आप उस टाइम के लिए belt जो है रिमूव कीजिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या हमें जो है डिलीवरी belt जो है कब से लगानी शुरू करनी चाहिए और कब तक लगानी चाहिए। तो देखिए इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं और I think सब लोगों को इसी चीज़ को लेकर सबसे ज़्यादा डाउट रहता है कि कब से स्टार्ट करें। तो मैं अपना केस बताती हूँ कि मेरी डिलीवरी के बाद डॉक्टर ने मुझे बोला कि आप 1 वीक बाद से जो है belt लगाना शुरू कर सकते हैं और मेरी जो है C-सेक्शन डिलीवरी हुई थी और मेरे को स्टिचेस में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, स्टिचेस मेरे ठीक लगे हुए थे। तो मेरे डॉक्टर ने मुझे एडवाइस किया कि आप 1 वीक यानी एक हफ्ते बाद से लगा सकते हो। वहीं मेरी एक फ्रेंड थी, उसको जो है डॉक्टर, उसकी थोड़ी सी प्रॉब्लम थी स्टिचेस में, तो उसको जो है डॉक्टर ने 20-25 दिन बाद से belt लगाने के लिए बोला था। तो सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो तो मैं यही बोलूँगी कि आप जो अपने डॉक्टर से पहले कंसल्ट करें कि आप कितने दिन बाद से लगाना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि सबके स्टिचेस में जो है कोई भी सब पेशेंट अलग होते हैं, सब मदर्स के जो स्टिचेस आते हैं वो अलग हो सकते हैं। किसी को प्रॉब्लम हो सकती है, पस की प्रॉब्लम हो जाती है, या फिर किसी के जो है बहुत जल्दी हील हो जाते हैं, तो डॉक्टर ही अच्छे से बता सकते हैं। अदरवाइज़ आपको कोई प्रॉब्लम अगर नहीं है, आपके स्टिचेस ठीक हैं, तो आप जो है नॉर्मल डिलीवरी में 10 दिन बाद से और C-सेक्शन डिलीवरी में 15 से 20 दिन बाद से जो belt है वो लगाना शुरू कर सकते हैं। पर फिर भी अगर आपको थोड़ा भी डाउट है और आपको थोड़ा भी टेंशन है इस चीज़ को लेकर कि कब से स्टार्ट करें, तो आप अपने डॉक्टर से पहले एडवाइस लें और उनके कहने के अनुसार ही belt लगाना शुरू करें।
दूसरा क्वेश्चन आता है कि abdominal belt जो है हमें कब तक लगानी चाहिए, मतलब कितने टाइम तक हमें यूज़ करनी चाहिए। तो देखिए, डिलीवरी के, चाहे नॉर्मल डिलीवरी हो चाहे C section डिलीवरी हो, डिलीवरी के 3 महीने बाद तक आप belt लगाइए और उसके बाद जो है आप belt लगाना जो है छोड़ सकते हैं। जैसे कुछ लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि उनकी डिलीवरी को 1 साल 2 साल हो गए हैं, तो क्या अब वो belt लगा सकते हैं क्योंकि उनका पेट जो है शेप में नहीं है, पेट लटक गया है, तो क्या इससे फ़ायदा होगा? तो देखिए, मैं इसको बताना चाहूँगी कि आप जो है अब belt मत यूज़ कीजिए, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसके बजाय जो है आप डाइटिंग कीजिए, आप एक्सरसाइज कीजिए, आप योगा ट्राई कीजिए, तो इससे जो है आपका पेट जो है वापस से शेप में आएगा, पर belt लगाने का अब कोई फ़ायदा नहीं है। अगला जो क्वेश्चन काफ़ी लोग पूछते हैं कि जो belt होती है वो किस तरीके से लगानी है, क्या सही तरीका है इसको लगाने का, चाहे देखिए C section डिलीवरी है चाहे नॉर्मल डिलीवरी है, तो क्या सही तरीका है इसको लगाने का, इसके बारे में बात करते हैं। तो कई लोग बोलते हैं कि हमें जो है इसको पेट के ऊपर तक लगाना चाहिए, कई लोग बोलते हैं कि हमें नीचे की तरफ लगाना चाहिए। तो देखिए, सही तरीका इसका ये है कि आपको इस तरीके से belt लगानी है कि आपके बैक को भी सपोर्ट करे और जो आपके स्टिचेस, जो आपके टाँके आए हैं उन पर भी वो सपोर्ट दे, वो टाँके जो है इस belt के अंदर जो है आने चाहिए। इससे क्या होगा कि कभी कभी आपके मूवमेंट जब जब ज़्यादा मान लीजिए एकदम से उठे हैं तो वो जो टाँकों हैं उन पर ज़्यादा जोर नहीं पड़ेगा और ये जो belt है वो उसको सपोर्ट देगी, आपके बैक को सपोर्ट देगी, आपके जो एब्डोमिनल मसल्स हैं उन सबको सपोर्ट देगी। तो मैं आपको लगा के दिखाती हूँ कि abdominal belt जो है वो किस तरीके से और कहाँ तक लगानी है। तो ये belt है, ये मेरी जो है डिलीवरी के टाइम की belt है, तो थोड़ी बड़ी है क्योंकि अभी इस टाइम मैंने जो है वेट काफ़ी लूज़ कर लिया। डिलीवरी के टाइम पे मेरा वेट 70 kg था और अभी मेरा वेट जो है 59 हो गया है, तो इसलिए थोड़ा belt ढीली आएगी, पर मैं आपको लगा के दिखाती हूँ क्या सही तरीका है इसको लगाने का। तो आपको जो सबसे पहले जो है स्ट्रेट रहना है, एकदम सीधे रहना है, चाहे आप लेट के belt लगा रहे हैं चाहे आप खड़े होकर लगा रहे हैं, एकदम स्ट्रेट रहना है आपको, थोड़ा सा नेक को ऊपर रखना है। और ये जो belt है आप इसको ऐसे पीछे ले जाइए और इसमें आपको इस तरह से लगाने हैं ऐसे करके। तो देखिए, ये जो है आप देख सकते हैं, हाथ डाल के मैं देखूंगी ना ज़्यादा टाइट है ना ज़्यादा लूज़ है, एकदम इसी तरीके से आपको जो है ये belt बांधनी है, आप देख सकते हैं। तो मेरी जो है बैक को भी पूरा सपोर्ट कर रहा है और मेरे स्टिचेस को भी पूरा इसने सपोर्ट किया है। तो इस तरीके से आपको जो है belt लगानी है। शुरुआत में जो है belt लगाने में आपको दिक्कत होगी क्योंकि अगर आपकी C section डिलीवरी है तो आप खुद से नहीं लगा सकते हैं, तो किसी भी फैमिली मेम्बर की जो है आप हेल्प लीजिए कि आपको जो है belt लगाने में हेल्प करें, आपको खुद से करने की कोशिश नहीं करनी क्योंकि आपके स्टिचेस पे जो है जोर पड़ेगा। तो इसलिए शुरुआत में आप उनकी हेल्प ले सकते हैं, बाद में आप खुद से भी इसको टाई कर सकते हैं, इसको आराम से बांध सकते हैं। अगला क्वेश्चन जो मदर्स पूछती हैं वो ये कि ये belt वो ख़रीद कहाँ से सकती हैं। तो देखिए, बहुत आसान है इसको ख़रीदना। आप किसी भी मेडिकल शॉप पे जाइए और उनसे बोलिए कि डिलीवरी के बाद जो belt यूज़ की जाती हैं वो आप बोल सकते हैं abdominal belt या maternity belt, कुछ भी आप बोलिए तो वो जो है आपको वो belt आपके साइज़ के अकॉर्डिंग दे देंगे। इसके अलावा एक और ऑप्शन जो होता है वो होता है ऑनलाइन ख़रीदने का, तो जो कि बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसमें आप क्या कर सकते हैं, आप देखिए जो जो belt जो हैं रिटर्नेबल हो सकती हैं, मतलब जो belt वापस अगर आप ख़रीद रहे हैं और कोई भी अगर साइज़ का इशू है वो वापस चेंज कर पाएँ, तो ऐसी belt आप देखिए अपने साइज़ के अकॉर्डिंग आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं और उसके हिसाब से अपने साइज़ के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए साइज़ छोटा हो गया है, बड़ा हो गया है, तो आप चेंज करके वापस उसके हिसाब से अपना जो belt का साइज़ है वो मंगा सकते हैं। तो अगर आप ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं और आपको नहीं समझ में आ रहा कि कौन सी belt हमें ख़रीदनी चाहिए, तो आपकी हेल्प के लिए मैं 4-5 belt की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप वहाँ जाकर अपने साइज़ के अकॉर्डिंग belt ऑर्डर कीजिए और वहाँ से आप उसको ख़रीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यही था मेरा आज का वीडियो और इसमें मैंने आप सबके जो भी मोस्टली क्वेश्चंस आप लोगों ने पूछे थे abdominal belt से जुड़े, उन सबके क्वेश्चंस के आंसर देने की मैंने जो है कोशिश की है। और इसके अलावा भी अगर आपको कोई भी डाउट है abdominal belt से जुड़ा हुआ या कोई और भी डाउट अगर आपको लग रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको दोबारा बोलना चाहूँगी कि मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है abdominal belt पे, डिलीवरी के बाद जो belt यूज़ करते हैं उस पर वीडियो बनाया हुआ है, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है और यहाँ पर भी मैंने लिंक दे दिया, आप प्लीज़ उसको जाके देखिए तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। उस वीडियो को देखने के बाद जब आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि abdominal belt क्यों ज़रूरी है और किस लिए किस तरह से इसका जो है यूज़ करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यही था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर मेरा चैनल आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you.